कंजुमर आवेकनी मिशन में आपा स्वागत है फ्रेंड्स वर्ष समाप्त हो गया नाया वर्ष शुरू हो गया पिछले वर्ष में सुप्रीम कोट ने क्या-क्या ऐसे नड़ें की जिससे आम पब्लिक को लाब हुआ उसमें आज हम एक ही विशे कर चुनेंगे एजुकेशन को कोवीट के दोरान एजुकेशन के मामले में स्टूडेंट्स को बहुत सारी तकलिफों का सामना करना पड़ा कभी स्कूल खुले, कभी ऑनलाइन क्लासिस हुई, कभी एक्जैम्स नहीं हुए कभी एक्जैम्स के लिए असेस्मेंट स्कीम्स बनाई गई और कभी स्कूल बंध होने पर भी स्टूडेंट्स को फीस देनी पड़ी ये सारे इशुस थे जो एक-एक करके सुप्रीम कोट के पास पहुँचे मैं बहुत अधिक विशेयों पर चर्चा ना करके आज केवल और केवल स्टूडेंट्स से रिलेटिड उन विशेयों पर चर्चा करेंगे जो 2021 में हुए तो सबसे पहले हम चलते हैं एक्जैम्स कैंसल हुए पहले चलते हम उस केस पर जिसमें स्टूडेंट्स ने कोट में अपनी अर्जी लगाई कि स्कूल जब बंद रहे और हम लोगों को आनलाइन क्लासिस करवाई गई तो स्कूल में तो हम गए नहीं तो जो अपरेशनल चार्चिस हैं वो स्कूल के बचे तो हम से पूरी फीस क्यों ली जाएं ये केस था इंडियन स्कूल जोधपूर वर्सिस स्टेट अफ राजस्थान जिसका नेड़ाई सुप्रीम कोट ने तीन मई दोहजार इकिस में किया इसमें ओर्डर में सुप्रीम कोट ने स्टूडेंट्स को राहत दी और कोट ने ये माना कि ओपरेशनल चार्जिस तो स्कूल के बचे ही इसलिए सारे प्राइवेट स्कूल एन्वल चार्जिस पर पंदरा परसंड की डिड़क्शन करके फीस लेंगे और सीबी असे के स्कूल टोटल कलेक्शन जो एन्वल चार्जिस की होगी उसका सत्तर परसंड नेंगे एक बहुत बड़ी राहत थी स्टूडेंट्स को जिसमें उनको पंदरा परसंड का कंसेशन मिला फीस में और जिनों ने फीस पे कर दी थी उनको रिफंड भी मिला दूसरा केस था ममता शर्मा वर्सिस सेंट्रल बोर्ड अफ सेकेंडरी एजुकेशन जिसका नेड़े सुप्रेम कोट ने 22 जून 2021 को किया इसमें इशू ये था बारवी क्लास के और ICSC बोर्ड के फिजिकल एक्जैंस को कैंसल किया गया और स्टूडेंट्स ने इसको चैलेंज करते हुए पेटिशन लगाई अब सुप्रीम कोट ने इसमें क्या आडर किया सुप्रीम कोट का मानना था कि ये वेल इनफॉर्म्ड डिजियन था इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं थी जो बताई ना गई हो और हाइस्ट लेवल पर इस पर चर्चा हुई है और इसमें 20 लाग स्टूडेंट्स के भविश्चे का मामला था इसलिए फिजिकल एक्जाइम्स कैंसल करना सही माना और दूसरी बात एसेस्मेंट के लिए जो फार्मिलेटिट स्कीम सी CBSE की या ICSE की उनको भी चैलेंज किया गया और कोट ने माना कि ये उनका statutory function है इसमें हमको कुछ कहना नहीं है और कोई इसमें second guess की आवशकता नहीं है कुछ भी ना unfair था और ना ही कुछ गलत था तो सब कुछ fair तरीके से और reasonable तरीके से चला इसलिए इसके लिए भी इसमें हमको कोई interfere नहीं करना है तीसरा case था अनुभष श्रिवास्तवा सहाय वर्सिस जूनियन अफ इंडिया जिस भी ये कहा था कि ये जो assessment schemes है इनको सरकार जल्दी से जल्दी notify करे या सी बी यसी जल्दी से जल्दी notify करे ताकि हमें पता चले कि बारवीक अक्षा के जो फिजिकल exams नहीं हुए उनकी assessment schemes क्या थी इसके लिए सुप्रीम कोट ने direction दी कि तुरंत 10 दिन के अंदर-अंदर assessment schemes को बताया जाए सबको और इसको open किया जाए और board को भी ये कहा कि आप इसको formulate कीजिए और declare कीजिए कि अंदर 31 जुलाई तक आप internal assessment result भी declare करिये ताकि students को आगे जाने में सुविधा हो और public at large आश्वास्त हो सके कि बारवी के exam cancel होने के बावजूद भी उनके लिए एक assessment scheme है और अच्छी scheme है उसको लगू भी किया जा रहा और जल्दी ही उसका result भी दिया जाएगा next case था अनुभाश वास्त्वा सहाई वर्सिस जुनान अफ इंडिया का ही जिसमें ICAI Chartered Accountant of India इस संस्था को direction देने के लिए कहा गया था Chartered Accountant के जो exams होने थे उसके कुछ candidates COVID affected है और वो exam नहीं ले सकते तो इसके लिए court ने direction दिया था कि यदि ये information properly दी जाती है documents के साथ evidence सामने लाई जाती है कि COVID affected थे तो उनको दुबारा chance दिया जाए किन्तु उसमें ये शर्त लगाई कि केवल symptoms दिखा देने भर से उनको COVID affected नहीं माना जाना चाहिए उसके लिए properly RT-PCR test report भी प्रस्तुत करनी होगी तभी उनको एक chance और दिया जाएगा दूसरा charted accountant से संबंधी एक और केस था ये केस था शशांक सिंग वर्सिस जूनियन अफ इंडिया का जिसमें जो students CBSC, private, पत्रचार या second complimentary exam के लिए बार्वी कक्षा के लिए अपियर होने वाले थे उनको higher classes में UGC या AICTE में प्रवेश करने के लिए अनुमती दी जाए result आने से पहले कोट ने माना कि इनको permission दी जाती है कि वो अपियर हो सकते हैं और जब उनके result आएं तो वो अपने result अपने result भी वहां प्रस्तुत करेंगे और तभी निर्णे लिया जाएगा कि उनको admit किया जाए यह ना किया जाए एक केस था सुकृती एंड अधर्स वर्सिस CBSE एंड अधर्स इसमें स्टूडेंट्स को अपने marks इंप्रूव करने के लिए जो option होती है उसमें उनके marks कम आए तो उनका मानना ये था कि चुकि हमने पहले जो exam दिये थे उसमें हमारे marks अच्छे थे दूसरी बार जो exam दिये उसमें हमने इंप्रूव करने की बजाए हमारे marks कम आ गए तो सुप्रीम कोड तक गए स्टूडेंट्स ये कहने के लिए कि हमारे पहले वाले exam के जो results से उसको consider किया जाए कोड ने उनकी इस बात को भी मान लिया और CBSE को direct किया कि आप अपनी scheme के बारे में rethink कीजिए देखे यहाँ पर एक बात note करने की है जो jurisdiction institute की होती है वो उसमें अपना कोई भी निर्ड़ें ले सकते हैं court उन पर दबाव नहीं डालता किन्तु उनको rethink करने के लिए direction अवश्य दे दी और obviously court ने अगर ऐसा कुछ सोचा है और माना है तो institute भी statutory bodies भी उसको follow करती हैं अगला case था association of private schools of UP and others versus union of India इसमें students ने ये कहा कि क्योंकि हमारे exams cancel कर दिये गए हैं तो हमें examination fee जो दी वो refund होनी चाहिए सुप्रिम कोट ने इस बात को नहीं माना और कहा कि fees refund नहीं होगी क्योंकि exam नहीं लिए उसके बाद भी बहुत सारे काम होते हैं statutory काम में जो खर्च होता है वो examination fee तो कुछ भी नहीं है उनका assessment के लिए scheme बनाई गई और भी बहुत सारे काम किये गए तो उसके लिए fees refund करने के लिए सुप्रीम कोट में मना कर दिया रचना वर्सिज यूने नफ इंडिया के केस में UPSC में बैटने वाले students ने extra chance की मांग की क्योंकि कोवीड के दोरान उनकी preparation affected होई थी तो इसको भी सुप्रीम कोट ने नहीं माना क्योंकि इसमें पूरा वर्ड ही affected था business affected थे, health affected थे, economy affected थी तो extra chance देने की कोई बात नहीं है क्योंकि बहुत सारे chances अलरड़ी दिये जा चुके हैं और preparedness में कोवीड के दोरान कोई ऐसा प्रभाव पढ़ा हो ऐसा सुप्रीम कोट ने नहीं माना instead अधिक समय मिलता आराम से बैठ कर तयारी हो सकती थी, तो इस प्ली को सुप्रीम कोट ने नहीं माना किन्तु एक और केस था सोहन कुमार और अड़र्स वर्सिस यूनियन अफ इंडिया, इसमें क्या था, इसमें स्टूरेंट रिटन एग्जैम्स में पास हो गया और इंटर्वीड के समय जो उसको डॉकुमेंट्स देने थे वो नहीं दे पाया, उसके लिए उसने कोवीड का सहारा लिया कि कोवीड के दौरान मैं टाइम पर अपने डॉकुमेंट्स नहीं दे सका कोट में इसमें माना कि चुकि कैंडिडेट रिटन एक्जाम में पास हो चुका था और इंटर्वीड से पहले जो उसे अपनी डिग्री सब्मिट करनी थी वो कोवीड के सिच्चेशन के कारण नहीं जमा करा सका तो इस स्टूडेंट को सुप्रीम कोट ने इंटर्वीड में अपियर होने के लिए पर्मिशन दे दी और अथोरेटी इसको डारेक्ट किया कि इसको इंटर्वीड में बैठने दिया जाए और वो अपनी डिग्री अब सब्मिट करा दे इसी तरह का एक और केस भी था दीपक यादा वर्सेज यूपीएस सी इसमें भी और वेदेही गुपता वर्सेज यूपीएस सी इनमें भी इसी तरह की सिचुएशन थी और सुप्रीम कोट ने अथोरेटीस को डिरेक्शन दी कि इनको इंटर्वीड में बैठने दिया जाए Thank you very much friends बहुत सारे केसिस में सुप्रीम कोट ने बड़ी रहादी स्टुडेंट्स को फीस से लेकर examination में बैठने तक और examination से concerned सारे issues को सुप्रीम कोट ने 2021 में solve किये, we are thankful तो सुप्रीम कोट और आप भी हमारे सथ बने रहे हम इसी तरह के नए विशे लेकर आपके पास आते रहेंगे हमारे चैनल को योड़ी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए icon बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम आपको uploads regularly देते रहें Thank you very much